महाराष्ट्र के राइगर जिले में एक दर्दनाक हाथ्सा हुआ है खोपोली कजबे के पास एक पहाड़ी अलाके में रविवार की रात एक बस के पलट जाने से दो छात्रों की मौत हो गई है और 47 अन्य घायल हो गई है ये चात्रों लोनावला में पिकनिक मना कर लोट रहे थे बताया जा रहा है कि बस का ब्रेक फेल होने से बस का नियंतरन विगड़ गया और बस पलट गई एक अधिकारी ने बताया है कि घटना लोनावला हील स्टेशन से लगभग 14 किलोमीटर दूर पुराने मुंबई पुने राजमार्क पर रात करीब 8 बजे मैजिक पॉइंट पहाडी के पास हुई है ये चात्र चेंबूर के एक कोचिंग कक्षा के थे और वो सभी दस्वी कक्षा में पढ़ते थे घाया लोगों कोलोनावला और खोपोली के हस्पतालों में ले जाया गया जहां दो बच्चों को बृत घोशित कर दिया गया है